मेरी तब्यत और सब ठीक है मैं सबको रिप्लाइख खुद कर रहे हूं ना की दीदी कर रहे है ठीक है ना तो अब तुन को ब्लेम मत करो सेयार वहाँ पे तो मुझसे मेरा फोन भी छीन लिया था वो फोन भी आज भी होनी के पाफ है या फिर खुसी के घरवालों ने इन दोनों को अलग किया या मोहित और खुसी एक दूसरे की बिना रह पाएंगे ये सारे सवालों के जवाब लेकर आए हैं माज के वीडियो में वीडियो को आन्त तक जरूर देखे अगर आप बायोग्राफिक ये उनके चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूले आईए वीडियो इस्टार्ट करते हैं मोहित और खुसी के बीच में ऐसा क्या हुआ कि खुसी मोहित को छोड़कर चली कई मोहित कहते हैं कि मुझे बिस्वास नहीं हो रहा है कि खुसी मुझे धोका दे सकती है वो ऐसा कैसे कर सकती हम दोनों ने सचा प्यार किया और साधी भी किया है वहीं खुसी बताती है कि मोहित ने मुझे जबर जस्ती साधी की मोहित और उनकी फैमिली ने मुझे एक कमरे में बंद कर दिया और मेरा मुबाइल फोन भी मुझे से ले लिया खुसी की बाते सुनकर तो मोहित को बिस्वासी नहीं हो रहा है कि खुसी ऐसा कैसे मेरे साथ कर सकती है वहीं शोशल मीडिया पर मोहित के फैंस भी या सब सुनकर गुसे में है लोगों का या भी कहना है कि खुसी अगर या सब दबाव में आकर किया है तो खुसी अपनी साधी से इतना खुझ क्यों नजर आ रही थी खुसी को तो देखकर या बिलकुल नहीं लग रहा था कि खुसी ने या सब दबाव में आकर किया है खुसी ने मोहित और उनके घर वालों पर या भी इल्जाम लगाए कि उन लोगों ने पैसों के लिए मेरे साधी मोहित से जब अरजस्ती करवाया है खुषी बताती है कि मोहित की बहन ने मुझे डरा धमका कर वीडियो बनाने के लिए कहा था लेकिन खुषी अपनी लाइफ वीडियो में या भी कहा है कि घर देखा था आप लोग ने वहां मैं कैसे रहती से ये पता चलता है कि खुषी को भी पैसे से ही मतलब है तो आपको क्या लगता है कि खुषी ने या सब दबाव में आकर किया है या फिर मोहित को धोका दिया या फिर पबलिक के नजर में वो अच्छी बनने का नाटक कर रही है इसी के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं अगर आपको खुषी और मोहित के बारे में कुछ और जानना है तो हमें कमेंट में जरूर बताएं अगर आप बायोग्राफी की उनकी चैनल पर नए है तो चैनल को लाइक सस्क्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूले मिलते हैं नेश्ट वीडियो में बाबाए